आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Blood के बारे में। Blood जो होता है उसे रक्त, रुधिर, खून कुछ भी आप बोल सकते हैं। यह तरल संयोजी ऊतक है। जो लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू होता है ना, ये कनेक्टिव टिश्यू ऐसा होता है जो चीज़ों को जोड़ता है, अंगों को जोड़ने का काम करता है, मांसपेशियों को जोड़ने का, जो जोड़ने का काम करता है उससे कनेक्टिव टिश्यू। एक ऐसा टिश्यू है जो जोड़ता है, शरीर के हमारे अंगों को जोड़ता है, तो ये लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है। इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ है? मीजोडर्म से हुआ। तीन टाइप के जो हम लोग पढ़े थे पीछे, ये मीजोडर्म से इसका ओरिजिन होता है। इसकी मात्रा कितनी होती है पुरुषों में? तो five to five point five litres होता है, मतलब पाँच से साढ़े पाँच लीटर, और इसका चार से साढ़े चार लीटर महिलाओं में होता है। शरीर में जो रक्त का औसत प्रतिशत भार होता है, हमारे ओवरऑल जो शरीर का कंपेयर किया जाए तो उसमें जब देखा जाता है तो seven to eight percent blood होता है। PH of blood, potential of hydrogen ion, जिसे कहा जाता है पी छोटा और एच बड़ा लिखा जाता है, इसको आपको ध्यान रखना है। सेवन पॉइंट टू से सेवन पॉइंट फोर होता है, ये हल्का क्षारीय होता है। Blood जो होता है, Blood को दो टाइप में हम लोग बांट कर पढ़ सकते हैं। जैसे पहला होता है तरल, जो जिसको प्लाज्मा कहा जाता है, और दूसरा होता है ठोस, तो उसमें ठोस के कण पाए जाते हैं, इसलिए ठोस बोला जाता है। इसमें एक होता है प्लाज्मा, एक होता है Blood कार्पस्कल्स, इसको नहीं बोला जाता, कार्पस्कल्स नहीं पढ़ना है, कार्पसल्स पढ़ना है इसे, Blood कार्पसल्स। प्लाज्मा होता है और Blood कार्पसल्स होता है, रक्त कणिका। ये 55% ऑफ द Blood होता है और ये 45 5% ऑफ द Blood होता है। ये जो ठोस होते हैं ना, Blood कार्पसल्स जो होते हैं, रक्त कणिकाएँ तीन टाइप में होते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। बट इसके जो नेम होते हैं ना ओरिजिनल में, ये नेम होते हैं erythrocytes, leucocytes and thrombocytes. RBC को ही एरिथ्रोसाइट्स कहा जाता है और डब्ल्यूबीसी को ही ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है। प्लेटलेट्स को ही थ्रोम्बोसाइट्स कहा जाता है, जिसे बिंबाणु या पट्टिकाणु भी बोला जाता है। ये आप जब Blood टेस्ट कराएंगे तो यही सब होता है, ल्यूकोसाइट्स कितना है आपका, थ्रोम्बोसाइट्स कितना है। हालांकि प्लेटलेट्स को प्लेटलेट लिखा जाता है, आरबीसी को आरबीसी भी लिखा जाता है, बट ये अक्सर आप इसे देखने को मिलता है Blood रिपोर्ट में। नेक्स्ट जब हम बात करेंगे प्लाज्मा के बारे में, ये लिक्विड फॉर्म में होता है प्लाज्मा, जो 55% होता है। ये येलो कलर का होता है, हल्का येलो, पेल येलो कलर का होता है, मतलब हल्का येलो। स्ट्रॉ कलर का भी होता है ये, भूसे के रंग जैसा। यह कार्बोहाइड्रेट, गैसेस और मिनरल्स को लेकर अपने साथ पूरे शरीर में जाता है। कार्बोहाइड्रेट्स को ले जाता है, गैसेस को और मिनरल्स को। वाटर इसमें कितना होता है? 91 टू 92% होता है। प्रोटीन जो Blood में पाए जाते हैं ना, वो क्या-क्या होते हैं? फाइब्रिनोजेन प्रोटीन होता है, अल्ब्यूमिन प्रोटीन होता है और ग्लोबुलिन प्रोटीन होता है। फाइब्रिनोजेन प्रोटीन यह लीवर में बनता है, थक्का जमाने में सहायता करता है ये। अल्ब्यूमिन प्रोटीन जो होता है ये ऑस्मोटिक प्रेशर बनाता है। ग्लोब्यूलिन प्रोटीन जो होता है यह रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। सीरम क्या होता है? तो अक्सर आप देखे होंगे कि जब Blood लिया जाता है तो Blood पूरा लिया जाता है, या तो उसमें से आपका Blood ले करके उसको जमा दिया जाता है। जो ऊपर का भाग बच जाता है, नीचे जमने के बाद ऊपर का भाग जो बच जाता है, हल्का पीला रंग के जो दिखता है, वही सीरम होता है।
Blood में से ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स, जो ब्लड क्लॉट कराता है, ब्लड को क्लॉट कराने वाले चीज़ें को जब निकाल लिया जाता है, उसको हटा लिया जाता है, तो बाकी बचे हुए को सीरम कहा जाता है। तो ब्लड क्लॉटिंग करने वाले फैक्टर्स को प्लाज्मा भी कहा जाता है, प्लाज्मा ही इसे कहा जाता है। इसके जो रेशियो होता है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट का six hundred is to one is to forty का होता है। आरबीसी सबसे ज़्यादा, डब्ल्यूबीसी सबसे कम होता है। आगे की बात कर लेते हैं हम लोग रेड ब्लड कार्पसल्स के बारे में, लाल रक्त कणिकाएँ के बारे में। इसे एरिथ्रोसाइट्स भी बोला जाता है। ये कलर में रेड होते हैं, किसके कारण? हीमोग्लोबिन के कारण होते हैं। एरिथ्रो का मतलब लाल होता है और साइट्स का मतलब कोशिका, एरिथ्रोसाइट्स। आरबीसी में हीमोग्लोबिन होता है और इसके जो बाहर बाहर में ये प्रोटीन चिपके हुए होते हैं आरबीसी के बाहर बाहर उसके कण में। हीमो का मतलब होता है आयरन और ग्लोबिन का मतलब प्रोटीन। इसमें जो तत्व होता है, एलिमेंट होता है, आयरन होता है। ये रिस्पायरेटरी पिगमेंट है, श्वसन वर्णक। इसका मतलब क्या होता है? हीमोग्लोबिन जो श्वसन वर्णक है, इसका मतलब होता है कि जो हम सांस लेते हैं, ऑक्सीजन जो उसको कैरी करता है, जिसको ऑक्सीजन कैरी करके ले जाता है, वो कौन है? तो ये हीमोग्लोबिन है। जो हम सांस लिए फेफड़ा से, और फेफड़ा से जो हमारा ब्लड ऑक्सीजन पकड़ता है, वो हीमोग्लोबिन का काम है। बट हीमोग्लोबिन एक के साथ और ज़्यादा चिपकता है, वो है कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ, सीओ के साथ। अगर इसे ऑक्सीजन और कार्बन मोनोऑक्साइड दोनों एक साथ मिले तो ये ऑक्सीजन को छोड़कर कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ चिपक जाता है। वो भी कितना गुना प्रतिक्रिया करता है, 200 टाइम्स, इतने ज़्यादा। इसे स्वीट पॉइजन भी बोला जाता है। जब आप सांस लेंगे तो हीमोग्लोबिन जो क्या करेगा, ऑक्सीजन शरीर में नहीं पहुंचाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड पहुंचाना स्टार्ट कर देगा। बस धीरे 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 आपकी मृत्यु हो जाती है। हीमोग्लोबिन की मात्रा 12 से 16 ग्राम डेसीलीटर होता है, 12 से 16 ग्राम पर डेसीलीटर। फीमेल में 12 टू 14 होता है और मेल में 14 टू 16 होता है। हीमोसाइटोमीटर क्या होता है? एक यंत्र है जो हीमोग्लोबिन और आरबीसी को मापता है, काउंट करता है। ये आरबीसी की मात्रा पाँच से पाँच, साढ़े पाँच मिलियन तक होता है। अगर आप वन एम एम का क्यूब लेते हैं और उसमें देखते हैं तो कितना होता है आरबीसी का मात्रा? साढ़े पाँच मिलियन, पाँच से साढ़े पाँच मिलियन, पचास लाख के आसपास होता है। आरबीसी बनता कहाँ है? तो ये रेड बोन मैरो में बनता है, लाल अस्थि मज्जा में, हड्डियों में ये सब पाए जाते हैं। भ्रूण में जब एम्ब्रियो होता है उस टाइम ये लीवर में बनता है और स्प्लीन में बनता है, जिसे तिल्ली भी कहा जाता है स्प्लीन को। आरबीसी का निर्माण वहीं पे होता है। स्प्लीन जो तिल्ली होता है, लाल रंग का अंग है, ये, ये ग्रंथि भी है, यह शरीर का ब्लड बैंक है और अपने पास 200 से 250 एम एल ब्लड अपने पास रखता है। ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी, आरबीसी यहीं पे आकर अक्सर मरते हैं, कब्रिस्तान इसे बोला जाता है स्प्लीन को। बट एक चीज़ और है कि आरबीसी और कहाँ पे मरते हैं, तो आरबीसी लीवर में भी मरते हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। कोई भी हड्डी आप जब देखिएगा ना तो उसमें ये सब ऐसा बोन मैरो चिपका हुआ दिखता है, कोई वाइट होता है, कोई येलो होता है, कोई लाल होता है। तो लाल वाला आरबीसी बनाता है और वाइट वाला फैट बनाता है, जिसे श्वेत या पिल्ली अस्थिमज्जा भी कहा जाता है। आरबीसी का जो आकार होता है पेड़ा की मिठाई की तरह होता है, बाइकॉनकेव होता है, उभयावतल होता है, मतलब ये इस टाइप का होता है, हल्का इस टाइप के चिपटा हुआ ऐसे।
ऐसे साइज में दिखते हैं ये। वयस्क स्तनधारी के आरबीसी में केंद्रक नहीं होता है। जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें आरबीसी में केंद्रक होता है, लेकिन जब वयस्क हो जाता है स्तनधारी उसमें नहीं होता है। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है, क्या है तो ऊँट में होता है, लामा में होता है। लामा एक भेड़ा जैसा दिखता है, उसी को लामा बोला जाता है, भेड़े से बड़ा होते हैं ये। जीवन अवधि कितना है इसका, तो 120 दिन है। आज की वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो में पढ़ेंगे डब्ल्यूबीसी के बारे में।